हरे पिष्णा, हरे किष्णा, किष्णा पिष्णा पिष्णा वायम तून अबित्रप्याम स्वादू पदे पदे शवनकादी मुनी कहे सुत्गो सामी से कह रहे थे हम थके नहीं हैं वायम तून वित्रप्याम याम त्रप्त भी नहीं हुए है जिसे पी रहे हैं ये भागवत पियूश पान स्रीमत भागवत सुधा कथा तो और पीने का और शवन करने की लालसा इच्छा जग रही है तो जैसे शवनकादी मुनी भी थके नहीं थे आप थके हो क्या कुछ लोग थके इसलिए बोल भी नहीं रहे हैं आप थके होते तो शाद आते ही नहीं तो आप विबंत ये भागवत अत्मनहा सताम कथामरितम श्रवन पुटेशु जब हम स्रीमत भागवत के कथामरित का पान करते हैं ये पान तो मुख से नहीं ये कान से होता है श्रवन पुटेशु तो पिबंती जह हम पीते हैं कथामरित तो फिर क्या होता है व्यागे कहते हैं पुनंत पुनंती पिबंती का परिणाम है फल है पुनंती हम लोग पवित्र हो जाते हैं ते विशय विदूशित आशयम Polluted aim of life शेला प्रभुपात असका अनुवाद करता है हमारे जीवन का हम लोग ऐसे लक्षा बनाए है वो दूशी था लक्षा कलुशी था वो लक्षा हमारे जीवन का धेई लक्षा उसका क्या होगा उसकी सफाई होगी पुनन्ती उसमें सुधार होगा और हमारे जीवन का लक्षा भी स्पष्ट होगा और क्या लक्षा है अगे कहते हैं तो पहले हुआ पिबन्ती पिएंगे दूसरा क्या है पुनन्ती हम लोग शुद्ध होंगे हमारे जीवन का लक्ष, हमारी भावना ही शुद्ध होगी, भाव शुद्ध होंगे, विचार शुद्ध होंगे, फिर आचार भी शुद्ध होगा, फिर हम प्रचार भी, शुद्ध प्रचार भी कर सकते हैं, भाव शुद्ध होंगे, विचार शुद्ध हो कहां करते थे, कृष्ण भावना मतलब क्लियर, स्पस्ट, स्वच्छ, विचार या भाव। तो स्रीमत भागवत के श्रवन से यह होता है, पुनन्ति, और फिर शुक्दे गोसामी कहरे ब्रजन्ति, वे जाते हैं। पहले पीते हैं, फिर शुद्ध होते हैं, पुनन्ति, फिर पहुंचाते कहां। तद चरन सरोरुह अन्तिकम। भगवान के चरनों तक जो कमल सद्रिश है, चरन कमलों तक पहुंचता है। वह व्यक्ति जो पीबंधी, जो पीता है, स्रीमत भागवत। के कथामृत को, तो एक व्यक्ति के फिर घर, पुरे घर के परिवार के कुट्वम के सभी सदश्चों के भाव, भाव में सुधार, पुनन्ति, फिर फिर पुरे समाज, फिर देश और फुरी, पुरी मानव जाती का, भाव में विचार, फिर सदाचारी। तो ऐसा तो नभव हम नहीं कर रहे हैं, जहाँ भी देखते हैं वहाँ, कुछ अनाचार, कोई व्यभीचार, कोई भरस्टाचार, कोई दुराचार, तो यह सब के स्थान पर सदाचार, और यह सारा संभव है, स्रीमत भागवत के इश्रवन से, स्रीमत भागवत हम हमारे जीवन का एक गाइडिंग प्रिंसिपल अगर बन सकता है, वैसे यह समझ भी है, बगवान ने जब यह स्रिष्टी बनाई, तो इसके साथ बगवान एक मैनियूल भी बनाए, मुझे भी कोई प्रॉड़क्ट बनता है, आजकल तो बहुत चलता रहता है, फिर माइक्रोफोन है या वाटेवर, जो भी है, कोई छोटा मोटा एक मैनियूल, उसको कैसे हैंडल करना है, खोलना है, जोडना है, उसकी केर, यह वो सब, मैनियूल, हो तो अपरेट, तो क्या आप समझते हों कि भगवान ने इतना बहुत बड़ा प्रॉड़क्ट यह स्रिष्टी बनाई, और इसके साथ कुछ मैनियूल नहीं दिया, आहां जरूर दिया, स्रिष्टी बनते ही, कुछ बनाई और फिर मैनियूल भी बन गया, इसका डिक्टेशन दिये, भगवान, ब्रह्मा को, जो अब आगे और भी श्रिष्टी की रचना करेंगे, तो उसके पहले ही, उच्छतु स्लो की भागवत का है, आगे थोड़ी चर्शा होगी उसके, तो यह गीता, यह भागवत, यह सारा वईदिक वांगमा है, यह मैनियूल है, इसका अपयोग अनिवारिय है, और यह मैनियूल, अपकॉर्स, मनुश्यों के लिए मैनियूल है, पश्यू पक्ष्यों के लिए नहीं, उनका जो भी इंस्टिंक्ट्स होते हैं, वे अपना कार्य करते रहेंगे, प्रक्रति के नीमों के नुसार, तो हमारी लिए भी नीम दिये है, मैनियूल के रूप में, गीता भागवत, इसका अगर उप्योग नहीं करेंगे, मैनियूल का, और सीधे इसके साथ डीलिंग करना शुरू करेंगे, तो हम लोग बहुत कुछ बिगहार्ट करेंगे उस प्राड़क्ट में, और हमने किया भी है, बहुत सारा बिगहार्ट, और इसका एक नाम है, ग्लोबल वर्मिंग, जो वर्निंग ही है, हम सभी मनुशों के लिए, साथान, इसके गोद में हम रहते हैं, वो धर्ती माता, उसका ही तेम्परेचर हमने बढ़ा दिया, 4 degrees से, उनका ताप मान बढ़ गया, प्रत्वी का, अब क्या होगा, कुछ साइंटिस, उनका प्रस्ताव है, प्रत्वी का, प्रत्वी का, लुप प्रत्वी का, लुप प्रत्वी का, में इन बोर्ट में कोई खत्रा है, कोई पानी भर गया, कुछ दामा डोल, तो फिर उस बोर्ट से उतर के, लोग लाइब बोर्ट में हाँ जाते है, और फिर कई किनारे पर पहुं जाते, लाइब बोर्ट की मदद से, तो शास्त्रग्यों का भी, नहीं हम कुछ नहीं कर सकते, तो अब तक हम लोग तो बहुत विस्वास करते रहे, इस साइंटिस्स जाओनों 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 जास्त्रों में, धर्म में लगाने के बजाए हमने सारा ट्रस्ट, फेद, श्रधा, ब्लाइंड फॉलोइंग हम करते रहे, ये वई ज्यानिकों का इत्यादी, जमंडली है, अकेले नहीं है, पुरी टीम है, तो उसका परिणाम हम देख रहे हैं, दुष परिणाम, gonna serious, जो परिणाम दीखते हैं उसी को कुछ, उसी में कुछ सुधार या आजस्मन करने का प्रयास करते हैं, जिसको symptoms कहते हैं, symptoms कुछ लक्षन है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लिगन वो symptoms का जो cause होता है, कारन होता है, कारिय का कारण होता है तो कुछ हम कारिय या परिनाम यह फेक्ट्स हम देखते हैं लेकर इसका जो कॉज है उसका उसकी उर्ध्यान नहीं देते हम वो कॉज इस मैनियूल में बताया गया है जब तक ये किता भागवत का रेफरेंस नहीं लेंगे हम तब तक हमारे सारे प्रयास विफ़ल होंगे हम सुधार नहीं कर पाएंगे फिर वो साइंटिस या फॉलिटिशन या डॉक्टर्स या इंजिनियर्स या इटी सारी टीम है तो रेवलुशन क्रांती की शिरवात हमें अपने भावों से consciousness इसको कहा है revolution in consciousness हमारे भाव में वचार भाव चेतना अंतहकरन स्मृति पटल यह हमारे हमें है यह सब तो बहां से जो भी हम action लेते कारिय करते उसका उसकी शिरुवात उन भाव में उन विचारों में उस चेतना में तो वही अगर बिघाड हुआ है तो फिर बाहर जो इसका प्राकट यह है अलग अलग वानी के रूप में यह कृती के रूप में कारे के रूप में ऐसा ही होगा इसलिए वैसे कहें शुक्दे गोसामी पुनांति ते विशय विदूशिता शयम श्रीमत भागवत के श्रवन से पुनांति यह प्यूरिफिकेशन शुधी करन होगा हमारे चेतना का, हमारे भावों का, हमारे विचारों का, हमारे जीवन के लक्ष का शुक्दे गोसामी द्वितियसकंद में दो प्रकार के मुक्ती के मार्ग कहते हैं एक नाम है क्रम मुक्ती और दूसरे का नाम है सद्य मुक्ती यह दोनों प्रस्तुत करते हैं पिर देख लो, ए राजा परिक्षित, तेक पिक इसमें से अपने पसंद का, मुक्ती का इस अंसार से मुक्त हो के भगवत प्राप्थी का मार को तुम अपनाओ, क्रम मुक्ती को समझाते हैं, वे कहते हैं कि कैसे तो हुआ, वैसे क्रम मुक्ती को अपनाने माले योगी होते हैं योगी और सद्य मुक्ती को अपनाने माले भक्ती योगी होते हैं वे भी योगी लें भक्ती योगी होते हैं और दुसरे योगी या सिधी योगी होते हैं जो क्रम मुक्ती को अपनाते हैं तो ये योगी या सिधी योगी शुशुम्ना नाम का एक जोतीर माय प्रकाश में एक मार्ग है उस मार्ग से आगे बढ़ते हैं और अगनी लोग तक पहुँचते हैं और वहां के अगनी के ताब से कुछ बचा हुआ कुछ विचार में कुछ दोश या कुई पाप बुध्धी कुछ अब भी बची है तो उससे मुक्त होते हैं उसकी राख होती है वहां से आगे बढ़ते हैं फिर बना कहते हैं शुशुमार नामक एक चक्र है जगर्भधक्षी विश्णुक के नाभी को भी ये शुशुमार चक्र कहा जाता है वहां योगी पहुँचता है उसका लक्षत तो वैसे भगवान का धाम है लेकिन वाया सत्य लोग या ब्रह्मलोग खोते हुए वह भगवान के धाम लोटना चाहता है और वो सीधे ब्रह्मलोग भी नहीं जाता जिसको सत्य लोग भी कहा है ज़से जाई रहा है अगनी लोग ज़से शुमार चक्र फिर वागवान से आगे बढ़ता है और पहुँच जाता है महर लोग में जहां पर वो ब्रह्मा के एक दीन तक वहा रहता है जहां पर शुदेगो सामिलिक ब्रह्मवित जो ब्रह्म के वेता है वे उनका स्वागत करते है उनको नमस्कार करते है जो सिधी योगी जो वहाँ पधार चुके है फिर ब्रह्मा के एक दीन के अंत में और ये घटना ब्रह्मा के हर दीन के अंत में घटती है अनंत शेश भगवान के मुख से जुआलाए निकलती है और सारे ब्रम्हान को जो पूरे ब्रम्हान को आग लगाती है ज्वालाए यह ब्रम्हान एक अंडे का कार का है या टर्बुजे का कार का है कभी कभी का फुट बॉल की तरह है और हम लोग इसके अंदर है तो यह योगी अब पहुंचा हुआ है महर लोग जो स्वर्ग लोग से भी उन्चा है तो अब नीचे से जब आग लगती सारे ब्रम्हान को यह वैसे प्रलय का समय है लेकिन प्रलय के भी दो प्रकार है ब्रम्हा के एक दिन के अंत में प्रलय होता है जो अंशिक प्रलय होता है कुछ नीचे के लोग कुछ आधा ब्रम्हान और उपर तक थोड़ी जौलाय पहुंचती है लेकिन सत्य लोग तक नहीं पहुंचती तो नीचे के लोग उनका प्रलय होता है और ब्रम्हा जब जग जाते हैं एक रात्री के अंत में तो पुना उसकी स्रिष्टी होती है और यह प्रक्रिया हर दिन के अंत में और फिर पुना उसकी स्रिष्टी होती है जब नीचे से आग लगने लगती है ब्रम्हा के एक दिन के अंत में तो योगी वहां से और आगे बढ़ते हैं उन्चे और ब्रम्ह लोग पहुंचते हैं जो ब्रह्मा का अपना लोग है, सत्य लोग, न यत्रशोको, न जरा, न मृत्यूर, वह शोक नहीं है, वह के लोग शोक नहीं करते हैं, पंडित होंगे, पंडित लोग क्या करते हैं, नानुसूचंदी पंडित हा, भगवान कहें, तुम कैसा पंडित, बाते तो पंडित तैसी कर रहे हो, लेकिन, तुम शोक जो कर रहे हो, मतलब तुम पंडित नहीं हो, लेकिन सच मुष पंडित होते हैं, सत्य लोग के लोग, ये योगी भी पंडित तो, वे शोक नहीं करते, वहां मृत्यू नहीं होती वहां उद्वेग नहीं किसी प्रकार का शुक्देगो स्वामी करते बस एक बात का उनको दुख होता है वो कौन सा? कि पुने के लोग भक्ती नहीं कर रहे हैं कि पुने के कहो फिर बंबई का भी नाम जोड़ो फिर कॉलापूरशोलापूरनाकपूर भी आदिया तो यहां के लोगों को भूलते नहीं और यहां के लोगों का दुरंत दुख प्रभाव अनुदर्शनात सुक्देगो स्वामी कहते हैं इस पृत्वी लोग के लोगों का भयानक दुख कस्ट की यातनाएं जो या भोगते रहते हैं लोग तो वहां के लोग उपर वाले सत्य लोग के लोग योगी भी परदुख दुखी यहां के लोगों के दुख को देखके ही थोड़े दुखी हो जाते हैं otherwise वहां कोई दूसरा कोई दुख का कारण नहीं है वह रहते हैं यह बहुत समय मतलब कितना समय है ब्रह्मा के पूरी एक आयू एक दिन फिर एक सब्ता महिना एक वर्ष इस परकार एक सब वर्ष ब्रह्मा जीते हैं अब अब यह एक दिन कितना लंबा है अभी नहीं बताएंगे किसी दिन चाहद ओचरचा आएगी तो हुआ इसका क्यलकुलेशन हुआ है ब्रह्मा के आयू का तो वे 15,480 करोड वर्ष जीते हैं सुना आपने आपको शौक तो नहीं लगा 15,480 क्रोड इतने वर्ष ब्रह्मा की आयू जो महा विष्णू के एक सास के बराबर महा विष्णू ने कर लिया तो ब्रह्मा की एक आयू समापत हो गई पिर महा विष्णू गॉड इस ग्रेट भगवान महान है इसको भी सिखाता समझाता है ये ग्रंठराश्री मद भागवतम तो ब्रह्मा के सव साल पूरे जब होते है तो अब महा प्रलय का समय आया अब पूरा ब्रह्मान का प्रलय होगा महा प्रलय हर दिन के अंत में तो प्रलय होता था लेकिन अब महा प्रलय इसमें शिव जी का भी रोल है, भूमी का है, तांडव नरत्य करते हुए, डंबरू बजाते हुए, तमगुन की मदद से, सारे ब्रम्हार्न का बिनाश, फ्लर्ड एवरिवेर और अगनी और वायू और सारे पंच महाबुथ अपना-पना कारी निभाते हैं विनाश में भी, तब ये जो योगी है, ब्रम्हार्न से बाहर, और इस ब्रम्हार्न के आवरन है, इस फुटबॉल का जो कवर होता है, तो उस में से बाहर आता है, उसकी भी बताये प्रक्रिया कैसे बाहर आता है, पिर पहुंचता है विर्जान अधी तक जहां पर स्नान करके पिर पार करता है विर्जान अधी को और उस पार है भगवान का दूसरा धाम वहाँ जोतीर मैं प्रकाश मैं जगत है जिस जगत में अलग-अलग लोग है जिनको वैकुंठ लोग या विश्न लोग कहा है और भगवान के सारे अवतार वहाँ निवास करते हैं और वहाँ से अवतरती भगवान अवतार लेते हैं मतलब वहाँ से भगवान यहाँ पधारते समसार में तो योगी क्रमशाहा जैसे आगे बढ़ा उपर चढ़ा और अंत में भगवद धाम को प्राप्त किया तो ये क्रमशाहा मुक्ती हुई तो भक्ती योगी की मुक्ती तो जैसे तुकारा महराज या जैसे दुरू महराज उन्हें भक्ती की जीवन भर और अंत में स्वेम भगवान ने विवस्था की उनके लिए विमान भेजा और दूसरे एक्षन भगवान के धाम में पहुंच गया भक्ती कर रहे थे भक्ती कर रहे थे बक्ती कर रहे थे अंते नारायन स्मर्ति ही और अंत में नारायन का स्मरन किया अब त्यक्त्वादेहं पुनर जन्म नहीं थी अब पुनर जन्म नहीं होगा मामी थी सीधे भगवान के धाम और इंस्टन्ट लिए यहां से उस धाम में श्रीला प्रभुपात कहा करते थे कि आपके लिए एक लाइफ टाइम है इस जीवन क्यांत में आप ऐसा जीवन जीओ ऐसी करनी करो ऐसा जप जपो हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे और भी भक्ति के कारिय है और अपने भावना का चेतना का रंग बदलो पवित्र करो पुनन्ती फिर व्रजन्ती फिर ऐसे भक्ति योगी सीध है यह श्रीला प्रभुपात कहते हैं यह दो जो क्रम मुक्ती और सद्य मुक्ती है और किसी को दस्वे मन्जील पर जाना है तो कोई सीड़े से जा सकता है एक मन्जील, दो मन्जील जा रहा है, जा रहा है फिर पहुंच गया, फाइनली तो दुसरा ब्यक्ती कैसे जा सकता है लिफ्ट से जा सकता है लिफ्ट में बैठ गया पुछ दबटन और रहा है लिफ्ट में बैठ गया पुछ देवे भगवती भक्ति योगो यतो भवेत तो इन दोनों में आप कौन सा राजा परिक्षित तो चैन किये ही इन दोनों में से एक मार का आप कौन सा पसंद करोगे क्राम मुक्ती की सद्यमुक्ती की जाए तो उसके लिए साधन है लक्ष भगवान का धाम है तो भक्ति योग ये लिफ्ट है भगवान के धाम पहुचने का साधन है आगे बेसे स्रिष्टी का या संसार की स्रिष्टी प्रचना, ता क्रियेशन इसका वर्णन, विस्तरिद वर्णन तृतियस कन्द में होगा यहाँ कुछ पूर्वतयारी है setting the scene मंच बन रहा है तो ब्रह्मान जो महाविष्ण के शरीर से निकलता है कई सारे ब्रह्मान, अनन्तकोटी ब्रह्मान और इस ब्रह्मान में महाविष्ण मु प्रवेष्ण करते है तो इस ब्रह्मान में तो प्रह्मान तरह भी Depois में बिलकूँ खाली होता है प्रीकत होता है Empty तो वहाँ कोई बगबान ने प्रवेष्टों किया लेकिन वहाँ नदा कूरसी है नदा पलंग है, नदा सोफा है, नदा कुछ मी नहीं, just hollow inside. तो बगवान जब सोची रहते कहां पर मैं बैट या लेट सकता हूं, तो उसे के साथ बगवान जो नर भी कहलाते हैं, नर नारायन, इस नर के अंग से जल निकलता है, वो नर से निकला इसलिए उस जल को कहा है, नार, नर से उत्पन हुआ, नार, और उसे आधा ब्रह्मान भर गया, और इस पर उस जल पर अब आसन हो गया, जल पर बगवान, लेटते हैं, या जल पर रहते हैं, इसलिए भगवान का एक नाम नारायन है, नर से नार, जल, और उस पर निवास करने वाले वहार रहने वाले नारायन, तो बगवान का एक नाम नारायन, ये गर्भदक्षे विश्नु भी नारायन है, इनके नाभी से कमल का फूल, और उस पर ब्रह्मा का जन्मा, उनको इतना पता है कि मज़े स्रिष्टी करनी है, ये स्रिष्टी की पिल्कुई शुरुवात है, और पूरे ब्रह्मान में बस दो ही व्यक्ती है, एक तो ये नारायन, कर्भदक्षे विश्नु, जो जल पर लेटे हैं, और उनके नाभी से उत्पन्नुस कमल पर बैठे है ब्रह्मा, पूरे ब्रह्मान में दो व्यक्ती, एक भगवान, नारायन, विश्नु, और दूसरे है ब्रह्मा, तो ब्रह्मा जानते हैं कि उनका स्रिष्टी करनी है, लेकिन कहां से शिर्ष्टी करनी है, क्या प्रक्रिया, इत्यादी, इत्यादी उनको ग्याद नहीं है, लेकिन स्रिष्टी करने का विचार तो है, तो विचार कर ही रहे थे, कि मुझे कहां से शिर्ष्ट करनी है, कहां से शिर्ष्टी करनी है, तब उन्होंने इस शिर्ष्टी की विलकुश शिर्ष्टी है और पूरे ब्रह्मान में बस दो ही व्यक्ति है, एक तो यह नारायन, करभधक्षे विष्णु, जो जल पर लेटे हैं, और उनके नाभी से उत्पन्नुस कमल पर बैठे है ब्रह्मा, पूरे ब्रह्मान में दो व्यक्ति, एक भगवान, नारायन, विष्णु, और दूसरे है ब्रह्मा, तो ब्रह्मा जानते हैं कि उनका सृष्टी करनी है, लेकिन कहां से शुरवात करनी है, क्या प्रक्रिया, इत्यादी, इत्यादी, उनको ग्यात नहीं है, लेकिन सृष्टी करने का विचार तो है, तो विचार कर ही रहे थे कि मुझे कहां से शिरवात करनी क्या करना है कहां से शिरवात करनी है तब उन्होंने दो अक्षर सुने एक अक्षर त और दूसरा अक्षर पौ त पौ त पौ यह आकाश्वानी हुई ता पा ता पा तो ब्रमाजी देख रहा है कौन है कौन कह रहा है ता पा तो उसका सोर्स तो उनको नहीं दिखाया दे रहा है लेकिन मैं सबस्ट सुन रहे ता पा ता पा तो दोनों अक्षरों को साथ में जोड़े तो ता पा आ मुझे तपश्चरिया करनी चाहिए तो ब्रमा उसी कमल के आसन पर विराज मान होके एक हजार वर्षों तक तपश्चा करते हैं अभी दिव्य वर्ष जो हमारे वर्षों से अधिक लंबे चवड़े होते हैं उतने सालों तक उनोंने तपश्चा की तो और भी शुद्ध हुए तपो दिव्यम पुत्रकाइन सत्वम यश्मा शुद्धे ब्रम्ह सुख्यम त्वमनंतं यह तप का परिणाम तप तपाता है जो भी दोश है कुछ अभाव है तुटी है मल है उसको जलाता है चेतना को और शुद्ध करता है तो उस अवस्था में ददामी बुद्धियोगम भगवान दर्शन भी दे सकते हैं बुद्धी देते हैं दर्शन देते हैं तो यहां तो भगवान ब्रम्ह को दर्शन ही दिये भगवान में से यह पर वाल भगवान तो अंडांतरस्त परमानुचयांतरस्तम भगवान तो सर्वत्र है इस ब्रह्मान में भी है करबदक्षी विष्णू के रूप में अपने धाम में भी है वाईकुंठ में है तो वाईकुंठ के भगवान उनको दर्शन दे रहे है ब्रम्हा जो कमल के आसन पर बैठे थे उनको दर्शन हो रहा है वही बैठे बैठे वाईकुंठ में स्थित भगवान का पे दर्शन कर रहे है सुरसुरारचिताहा भगवान जिनकी अर्चना आराधना सुरसुर सभी चराचर करते हैं जय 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 जगनात सचीरन अंदन त्रीभुवने करेजार चरन बंदन तो जय जगनात स्वामी की तो जगनात कैसे है बगवान जिनके चरनो की बंदना सारा त्रिभुवन उनके चरनो की बंदना करता है अईसे बगवान बगवान, संदर्शया मासो, विशेष धर्षन, ब्रह्मा को बगवान ने धिया, शामा बदाता, बगवान, शाम वर्नके, बगवान, शाम वर्नके बगवान, कमल लोचनी भगवान, संदर्श, संदर्श, कमल सदर्श, लोचन, भगवान के है, पीताम बरबस्त्रप पहने वे, चतुर बाह बाह, चतुर भुष, पद्मशंक गदा चक्रधारन किया है, जनोंने अपने चारो भुजाओं में, मनी जटित, सुवर्नमय आभोशन पहने हुए है, वईदूर ये मनी, बड़ा मुल्यवान, मनी, भगवान, कुंडल पहने है, माला पहने है, भगवान के अंग से, भगवान के सवंदर्य की कोई सीमा ही नहीं, सवंदर्य की रासी निकलती रहती है, बिखरती रहती है, कुछ सीमा नहीं हो सवंदर्य की, और जिस सवंदर्य का वर्धन होते रहता है, सवंदर्य बढ़ते रहता है भगवान का, बगवान स्वयं भी अकृष्ण होते अपने सवंदर्य की ओर्ध, रूप माधुरी, वेन माधुरी, रूप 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 माधुरी, माधूरी, माधूर्य, मधूर्था, the sweetness, भगवान के रूप का, माधूर्य, उसे स्वयं भगवान अक्रिष्ट होते हैं, अभी-अभी राधरानी कहती है, प्रभू, प्रभू, आप आएने में मत देखना हा, प्र आप आएने में देखोगे तो फिर, मेरी और आप देखोगे नहीं, मुझे पूछोगे भी नहीं आप, इतने आप सुन्दर हो, अच्छा है कि आप खुद को देखे ही नहीं, तो ऐसे, और बगवान का, जो अंग है, वो सुगंधीत भी होता है, सौरव, जहां भगवान बैठे रहते हैं, विराजमान होते वाद, सुगंध फैलते रहता है, और आभा, भगवान के, अंग से, तेज निकलता है, उसी का नाम है वैसे, ब्रह्म जोती, कुछ योगी ध्यान में, उस ब्रह्म जोती का ही, दर्शन करते हैं, प्रकाश का ही दर्शन करते हैं, और समझते हैं, हमको हो गया साक्षात का, क्या देखा, हमने प्रकाश देखा, जोती, ब्रह्म जोती देखी, तो, ये ब्रह्म जोती भी भगवान है, भगवान को अलग नहीं किया जा सकता, भगवान से, तो ये, जो योगी होते हैं, ये, ईस ब्रह्म जोती सरी प्रसन्न होते, ब्रह्म साक्षात का, लेकिन भगवान के जो भग्त होते हैं, उस जोती से भी आगे बढ़ते हैं, ब्रह्म जोती है, प्रभू प्रभू यह जो ब्रह्म जोती है इसको हटाईए मुझे आपका आपके चरण कमल का आपके मुख मंडल का दर्शन करना है जोती में थुड़ी घटाईए यह जोती तो भक तागे बढ़ता है और उस जोती का जो श्रोत है भगवान का रूप तक पहुचता है श्रोथ होता है और यह तीनों मिलके अजवाय है मतलब अलग अलग नहीं है तीनों मिलके एक है तीनों मिलके एक है तो ब्रह्मा दर्शन कर रहे है वहाँ वाईकुन की विविज्य का दर्शन कर रहे है वहाँ विमान भी आकाश में वाइकुंट में विमान आपने क्या सोचा वहाँ ऐसा वाइभाव भी है वस्तेजियो में विमान में भक्त महात्मा विष्रन करते हैं विहार करते हैं और भगवान नारायन विष्णु उने धाम में उनके चर्णों में लक्षिमी है जो सदय उनके उनकी सेवा करती रहती है कभी चर्णों की सेवा करती है तो या शुक्देगो सामी कह रहे हैं जैसा जैसा दर्शन हो रहा है ब्रह्मा को उसका वर्णन वे सुनाते हैं तो वो कहते कभी कभी लक्षिमी जूले पर भी बैठती है और जूला जब जूल रही है तो अपने प्रभू का गुन गाती है और इतने में और लक्षिमी के साउंदर्य और सौरव सुगंध से अक्रिष्ट होके कई मधुमा खिया वहाँ पहुंजाती है कुछ मालाय भी पहनी हुई है फ्रेश फ्लावर्स और ऐसे क्योर्फ लक्षिमी का अंग भी सुन्दर है और सुगंधित है उससे अक्रिष्ट होके प्रियकर्मगा यती तो लक्षिमी गा रही है जब भगवान का गुनगान तो ये भवरे भ्रमर वो गुन गा रहे है ब्रम्हा बहाग इनके वाग्षिमी और नाराय नहीं है काफी जन्ता है काफी पॉपुलेशन है और वे सभी चतुर्भूज वहाँ के लोग और सभी मुगोट पहनते हैं सभी कुंडल पहने हुए बड़े सुन्दर अती सुन्दर बाप जैसे बेटे उनका बाप तो भगवान ही है तो वैसे सारे पुत्र पुत्रिया बड़ी सुन्दर पती सुन्दर और दीव्य साउंदरिया बस तो जब वो समुद्र मन्थन हो रहा था तो जो मनी मिला कौस्तू मनी वो भगवान को दिया गया तब से थोड़ा काम आसान हुआ नहीं तो भगवान को मिलने के लिए पहली बार जाता या वैकुन में प्रवेश करता तो बहां के चतुर्भुष मनुष्यों को देखके उन्हीं को प्रणायम करने लगते हैं लेकिन हम के ते नहीं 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 आप गड़ो तो उनको थोड़ा ब्रह्म पैदा होता था कि शाहद ये चतुर्भुष है कुंडल भी पहने मुगुठ है ऐसा वर्णन अमने भागवत कथा में सुना था तो वैसे ही लग रहें लेकिन क्या देखना होगा कौस्तुब मनी है कि नहीं जिस व्यक्ति के वक्षस्थाल पर कौस्तुब मनी है वे है भगवाण ऐसा और भी भगवान का संदर ये तो भगवान का संदर ये है अन्यों का भी अपना अन्य जन्ता का अपना कुछ सीमा तो है अंतर तो है तुसे भी भगवान की आईडी, भगवान को, I am God, तुन ऐसा कुछ पहन को घुमना नहीं पड़ता है, मैं God हूँ, I am the Lord, तुक कॉस्तुमनी पहने हुए है, और ये जो ब्रह्म जोती है, और संदर ये है, और देखा जाता है कि सुनन्द, नंद, प्रबॉल, अरुहन, ऐसे भगवान के मुख्य मुख्य पार्शद है, उनको देखने से भी जहाँ ये सुनन्द, ये प्रशिद्ध है, सुनन्द, नंद जहाँ है, जिनकी सेवा कर रहे हैं, मतलब वे भगवान है, वे नारायन है, दर्शन किया है, तो हर्शित हुए है ब्रह्मा, पुलकित हो उठे है ब्रह्मा, प्रह्मा के आखों से, नेत्रों से, प्रेम अश्रुध हराय बह रही है, प्रियहा प्रियम प्रीत मनहा करेश प्रशन और अब तो भगवान को, ब्रह्मा को उस्थिती में, उस मनस्थिती में, उस भाव भक्ती में, भगवान ने देखा है, तो भगवान आगे बढ़े हैं, और ब्रह्मा के समक्षा के उन्होंने ब्रह्मा के साथ हाथ मिलाए, शेख हैंड हुआ है, और भगवान कहते हैं, कोई समय पहले मैंने देखा, कि तुमको पता नहीं चल रहा था, स्रिष्टी का कार्य कैसे प्रार्यम करना है, कर्म विमोहिते, तुम संभ्रमित लग रहे थे, किम कर्तव्य विमूधता करे की न करे क्या करे कैसे करे तो अब भगवान कहने मैं ही तो था, जनोंने वो तप तप कहने वाला मैं ही तो हूँ, तपो में रिदयम साक्षात, अब रगवान कहते तप मेरा रिदा है, आत्माहम तपसो अनगा, और मैं स्वयम तपश्या का आत्मा हूँ, स्रजामी तपसईव इदम, तो इस रिष्टी की रचना तपश्या से ही होती है, तपश्या से ही इसका पालन होता है, और तपश्या से ही अन्त में इसका विनाश भी होता है, दुश्चरम, वीरियम में दुश्चरम तपहा, तो ऐसी ये मेरी तपश्या नामक शक्ती है, दूरलंग्य है, इसको पार करना, कठीन है, बल्वान है ये, शक्ती इसमें सामर्थ ये है, वीर ये है, तो ब्रह्मा दो शब्द भगवान के समक्ष कहते हैं, अपना साक्षादकार ही, मैं कहते हैं कि प्रभूफ, मुझे उस मकडी का उर्ण नाभी, मकडी, स्पाइडर, उसका स्मरन होता है, वो अपने ही शरीड से ये मुख से कुछ लाड या निकालता है, उससे अपना सरा जाल या अपना घर स्रिष्टी करता है, आफ इसको एपने शरीड में पुना भी अंदर लेता है, समेट लेता है, तब वैसे ही करते हो, स्प्रश्प्री आप से उत्पन होती है, आप में है स्थित होती है, दो हम ही पुना प्रवेष करती है, तो आप उर्ण नाभी के साथ, अपकी तुला, अब मैं शृष्टी करूंगा, ब्रह्मा कहते हैं, एक तो आपने मुझे दर्शन दिया, आप यहाँ पधारे, आपने हाथों में हाथ मिलाया, एक मित्रता का सम्मन स्थापित किया, इसे मुझे कुछ घमन या गर्व उद्पन्न ना हो प्रभू, मैं स्वयम खुद को से एक स्वतंत्र करता ना मानू, ऐसा कुछ करो, ऐसी बुद्धी दो, मुझे विनम्र बनादो, तरनादे पी सुनी चेन तरोर पी सहिष्णुना, अमानिना अमान देना, कीरतनिया, सदा हरीता क्याप का मैं गुण गाता, गरो गाता, गाता रहूं, और इसके लिए मुझे विनम्र बनाएए, सहनसिल बनाएए, और उनका सदकार सन्मान करने वाला बनाएए, ये दो शब्द होने के बाद भगवान, अब चार शब्द कहेंगे, जिसको, और ये चार शब्द ही, पूरे स्रीमत भागवत के बीज मंत्र है, सारा ग्रंतराश श्रीमत भागवत इन चार वचन या स्लोकों पर निर्भर करता है, इसलिए इसको चतुस्लोकी भागवत भी कहा है, चतुस्लोकी, चार शब्द भागवत, जिसको अब भगवान ब्रह्मा को सुनाएंगे, तेने ब्रह्म रुदाय आदी कवये, बिलकु प्रथम जो स्लोक है भागवत का उसमें कहा है वे भगवान जिन्होंने क्या किया ब्रह्मा को स्रीमत भागवत का ज्यान दिया पे आदी कभी ब्रह्मा को ज्यान देने माले भगवान तो वे चार स्लोक जिसका मैं ऐसे श्रिल्य प्रहुपाद ने जो इन स्लोकों का अनुबाद किया है वसी को पढ़ के सुनाना चाहूंगा यथा रूप ताकि पूरा का पूरा जिसका भावारत के साथ भाशानतरित हो ये चार स्लोक तो भगवान कहते है ए ब्रह्मा वह मैं ही हूँ जो श्रिष्टी के पूर्व विद्यमान था जब मेरे अतिरिक्त कुष्छ भी नहीं था तब श्रिष्टी की कारण स्वरूपा भावतिक प्रकृति भी नहीं थी जिसे तुम अब देख रहे हो वह भी मैं ही हूँ और प्रलाय के बाद जो शेष रहेगा वह भी मैं ही हूँ वह भी मैं ही हूँ विद्यमान आगे कहते हैं ए ब्रह्मा तुम यह जान लो कि ब्रह्मान के सारे तत्व विश्व मैं प्रवेश करते हुए भी प्रवेश नहीं करते उसी प्रकार मै उद्पन की गई प्रतेग वस्तु में स्थित रहते हुए भी साथ ही साथ प्रत्यक वस्तु से प्रत्ल ke रहता हुए जो व्यक्ति परम सत्य रूप श्री भगवान की खोज में लगा हूँ उसे चाहिए कि वह समस्त परस्तियों में सर्वत्र और सर्वधा प्रत्यक्षत था और प्रत्यक्षत दोनों की तोनों ही प्रकार से इसकी खोज करे हे ब्रह्मा जो था तुम मान को एकाग्र करके इस निर्णे का पालन करो तुम्हें नत अंशिक और नहीं पूर्ण प्रला के समय किसी प्रकार का गर्व विचलित न करेगा तो ये चतुस्लो की भागवत कहलाता है भगवान ने ये भागवत सुनाया इतना ही सुनाया प्रह्मा को हमको तो बहुत कुछ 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 समझ में आया होगा लेकिन ज्यादा समझ में तो हमको नहीं आता है लेकिन ब्रह्मा सब को समझ गया एक एक अक्षर से एक शब्द से उनके कई सारे साक्षातकार, विस्तार और भगवान की मदद से ही उसको उसका तत्परी, उसका गूढ अर्थ, उसका भावार्थ, उसका भावार्थ, ब्रह्मा समझते हैं और इसी भाववद को अपने साक्षातकार किये हुए विस्तरित भाववद को वे नारद जी को समझाते है जो ब्रह्मा जी के पुत्र है, ब्रह्मा जी के शिष्य भी है और यही नारद अपने शिष्य श्रीलव व्यासदेव को यह भावद परंपरा में सुनाते हैं और व्यास मतलब एक्स्पैंडर जो विस्तार करने वाले उनी को व्यास कहते है तो ब्रह्मा ने कुछ विस्तार करके समझाया कहा भावद पर नारद जी ने उसको और विस्लेशन निरुपन करके समझाया और श्रीलव व्यासदेव उसका पूरा कार पूरी वांग में मूर्ती जो अठारा हजार स्लोकों में वादस कंदों में उसकी प्रचना किये और इसको अब सिखाए अपने पुत्र को जो शुगदे गोसामी है और अब शुगदे गोसामी असको ब्रॉड्कास कर रहे हैं फिर्स टाइम जब राजा परिक्षित के साथ ही दिन अब शेश थे और विचार विमर्श हो रहा था कि अब साथ दिनों को प्योग कैसे किया जाए क्या करे करमयो करे ग्यानयो करे तीर्थ यात्रा करे कि जब तब करे क्या करे तो क्या करे क्या साथ दिन क्या करे तो जब वहाँ के रुशी मुनी अपस में बहस कर ही रहे थे इतने में वहाँ पधार कहे शुकदेगो स्वामी और रुशी से संकेत ये मिला कि ये भागवत के वेता है इनका यहाँ पधार ना अगमन इसे स्पेष्ट होता है कि यहाँ तो राजा परिश्चित को साथ दिन साथ रात्री तक भागवत की कथा का अश्रवान करना चाहिए तो फिर भागवत कथा प्रारम हुई और तब से समसार भर में समसार को ये भागवत प्राप्थ हुआ मेनियोल प्राप्थ हुआ पुरा ज्ञान ज्ञान अभी ज्ञान सहीतम तो इस ऐसा है भागवत इस भागवत के दस लक्षन शुगदेगो स्वाम ही सुना रहे है राजा परिक्षित को अत्र मतलव इस भागवत में सरगो विसर गष्च स्थानम पोशनम उतया इसके दस लक्षन कहे इस स्लोक में और फिर आगे के कुछ स्लोकों में हर एक लक्षन को संक्षित में उसको समझाए जिसको हम समझने का किन चीज सा प्रयास करेंगे और वे आगे कहे यह दस लक्षन कहे और फिर कहते यह जो दसवा है लक्षन जिसको वे आश्रय कहे है दसवा लक्षन है आश्रय और दूसरे जो नव लक्षन है वे इस दसवे और अंतिम आश्रय नामक लक्षन को प्रकाशित करने के लिए यह दूसरे नव लक्षन है यह आश्रय तो भगवान है यह आश्रा है बताई भगवान यह कहे ही है तो महानो कुछ nine flood lights है और किसी को प्रकाशित कर रही है दसवे को प्रकाशित कर रही है तो यह नव लक्षन भगवान को प्रकाशित प्रस्तुत करने के लिए ही नव लक्षन है तो भूते भूतमात्रेंद्रिया तो सर्ग मतलब स्रिष्टी है भगवान ने की हुई स्रिष्टी इसमें भूत मतलब पंच महाभूत तन मात्रा 16 परशरूप रसकंद एकादश इंद्रिया महतत्व और अहंकार यह सर्ग भगवान की स्रिष्टी इस सर्ग कहा है इतना होने पर अब विसर्ग तो सेकंडरी क्रियेशन जैसे आरसी सी स्ट्रक्चर होने के बाद फिर पेंटिंग, डेंटिंग, फर्निशिंग इत्यादी होता है तो अब ब्रह्मा टेक ओर करेंगे और आगे का सर्ग के बाद विसर्ग इस प्रह्मान के चराचर स्रिष्टी और उनको रूप और यह थावत, इसको स्थीत करेंगे और कार्य दिये जाएंगे चंद्रमा लाइट फिटिंग होगा दिन में फ्लड लाइट, रात में डिम, नाइट लाम्प, चंद्रमा सचे ब्यूटिफो, कैसी व्यवस्ता है लोग अभी दिन को रात और रात को दिन कर रहे है यह यह कृत्रिम जीवन हुआ बहग्वान की वस्ता के नुसार दिन में कार्य करो रात री के समाए विश्राम का भी समाए है शरीर के लिए विश्राम भी चाहिए ते हुआ तो सर्ग विसर्ग स्थानम तो इसे स्रिष्टी बनते ही वैसे विनाश प्रारम होता है क्यांकि स्रिष्टी के विपरीद विनाश है creation की destruction है तो creation होते ही उस पर प्रभाव होते है गुनों के भी और विनाश की ओर स्रिष्टी आगे बढ़ती है तो यह चुनवती है कैसे उसको maintain करना है ताकि विनाश न हो और यही कार्य है स्थानम जीव ओडियों तहुआ घुए इसको maintain करने का इस स्रिष्टी को बनाय रखने का चिछुनवती कार यह है यही है स्थानम पोशन स्पेशली अपने भक्तों का पालन पोशन अपने भक्तों पर विशेश जो भगवान का अनुग्रह होता है पुष्टी करते है भगवान समसार तो करता है शोशन और भगवान करते है पोशन तो स्रीमत भागवत में सर्वत्र भगवान ने किये अनुग्रह अपने भक्तों के प्रती उसका वर्णन आता है यह सारा पोशन है उतया कर्मवासना तो हर जीव की कर्मवासना के अनुसार वो कारि करता है और बद्ध होता है तो यह सब कारिय कारण और बंधन बद्धता उसके पीछे उसकी वासना यह सब उती का बहुचन उतया हुआ मनवंतर तो एक मनु और दुसरे मनु उसमें जो अंतर है वो एक मन वंतर है ब्रह्मा के एक दिन में कल आप सुन चुके हो चवदा मनु जो होते हैं मनु उनका भी शाष्ण होता है ब्रह्मान में वे भी मनु सह्यूता की रचना करते हैं और मनु शो पर उनकी रख्षा उनके बनाए हुए नीमों के नुसार यह सब मन वंतर के अंतरगत संक्षित में कहा जा सकता है इशानु कथा वैसे भगवान के भक्त और भगवान की कथा अवतार अवतार अनु चरीतम हरिश्य अनु वर्ति नाम तो भगवान की कथा और उनका अनुसरन उनकी सेवा करने वाले या भगवान के पीछे पीछे जाने आने वाले जो भगत है उनकी कथा यही तो है स्रीमत भागवत केवल भगवान की कथा संभाव नहीं है उनका भगत है तो फिर कुछ लीला है कुछ संबंध है कुछ विचार गोस्टी है कुछ दर्शन है तो दोनों की कथा साथ में होती है कृष्णा के लिए है भी नहीं और कृष्णा पूरे तब हो जाते है स्वयम और उनके सारे उनके अंश भी उस अंशी के ही तो अंश होते है और उसमें से अपने भगवधा में तो पूरी 100% पॉपुलेशन वईकुंट की गोलो की भगवान की भक्त है और अधीक तर जीव ऐसे भगवान के धाम में ही है यहां वहां के तुलनाएं बहुत कम लोग है इसे कारागार में लोग कितने होते हैं पुने में भी बड़ा फेमस कारागार है तो वहां भी पता नहीं कितने हैं लेकिन यहां तो 50 लाग की जनता स्वतंत्र है और कुछ लोग कारागार में है तो यह ब्रह्मान भी एक कारागार ही ऐसा भी वर्णन आया है कारागार ही है प्रिजन हाउस तो बाकी जो है भाकता है तो यहां पर भी कुछ भाकता है इस कारागार में भी भाकता है भागवत है यह भगवान भी यहां समसार में आते है अपने भगतों के साथ तो भगत और भगवान की कथा यह हुआ इशानु कथा और निरोध अंत में जब प्रम्हान का प्रलाई हुआ तो सभी जीव पूरा प्रम्हान भी महाविष्णु के शरीर में प्रवेश करता है और सभी जीव भी अपने सुख्ष्म शरीर में लिफ्त होते है उनका स्थूल शरीर नहीं रहता उनका मन बुद्धी अहंकर वाला शरीर और उनकी सारी वासनाए उनके भाव उनके कर्म उनके साथ उसी के साथ बेप्रवेश करते हैं महाविष्णु में और ये है निरोध उसका वर्नन ये निरोध कहलाता है आजम के वेरंट के थैंट में आश्राआ साशरया यहां परम ब्रमप परम आतमेती शब्जदे आश्रक को कहते हैं भ्रम माट्मा भगए जी शब्जदे आश्राइ ठीछाइ प्ला मुख्ति को यह मुक्ति रह गए मुक्ति रह गए निरोत के बाद मुक्ति है मुक्ति के बाद आश्रा है तो मुक्ति को बहुत सुंदर शब्दों में मुक्ति का वर्णन या शुक्देगो सामी करते हैं मुक्ति क्या है मुक्तिर हित्वा अन्यता रूपम स्वरुपई न व्यवस्थि मुक्ति उसको कहते हैं हित्वा अन्यथा रूपम और सारे रूप त्याग कर स्वरुपेन व्यवस्थिति ही अपने स्वर रूप में हम सभी हम सब आत्मा है और हम सभी का स्वरूप है अत्मा का रूप है अत्मा का फॉर्म है अत्मा का नाम है अत्मा के अंग अव्यव है अत्मा का कारिय है अत्मा का संबन्ध है वगवान के साथ तो जो भी अनात्मा है जो अत्मा नहीं है ऐसे जो रूप हम इस समसार में धारन करते आए हैं जिनकी संख्या 175,000,000 कही है 180,000,000 हिोनिया पर अजव एक-एक-एक-एक वो शरीर है या रूप है और अब हम अनुश्व रूप धारन किये है लगिन यह रूप elements भी हमारा नहीं है यह तो स्थूल रूप यह वस्त्र पहना हुआ है हम तो शरीर में हैं अत्मा है तो हित्वा मुक्तीर हित्वा अन्यता रूपम स्वरुपेई नवेवस्थिति अपने स्वरुप में स्थित होना और फिर ये स्वरुप में स्थित हुआ व्यक्ति आत्मा भगवान के धाम लड़ता है तो कारा महराज कुछ अपुवाद लगते है सहाशरीर, सहाशरीर, लेकिन रास्ते में आगे क्या-क्या हुआ, उसका वर्णनतम को पता नहीं है, बगवान ने, बगवान के धाम पहुंचते, पहुंचते के समय तक, अरे क्रिशन, हरे क्रिशन, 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 हरे हरे, टोड़ी देर मैं, हम भी पहुंचाएंगे बृंदावन, अप्रिशन नहीं नहीं चाहते हो, जिदाओ रहे बाहर, माराज लेजाएंगे बृंदावन, वैसे सुख्देगो सामी, ले जाएंगे, या वैसे उद्धाव ले जाएंगे, वैसे सुख्देगो सामी, राजा परिक्षित से कहते हैं, कि ये परिक्षित उमने कई सारे प्रश्ण मुसे पूछे हैं, कुछ प्रश्णों का उत्तर मैं दे चुका हूं, और कई सारे प्रश्णों का उत्तर ऐसे मैं नहीं दूंगा, या वैसे मैं ही कहूंगा लेकिन, तुमने जैसे प्रश्ण पूछे थे, ऐसे प्रश्ण विदूर जी पूछे थे, मैत्रय मुनी से, तो मैत्रय मुनी नहीं जैसे जैसे उत्तर दिया, विदूर जी के मेरा उत्तर वही होगा जो मैत्रय मुनी नहीं विदूर जी को सुनाया था, कि तुम्हारा प्रश्ण विदूर जी के प्रश्ण जैसा ही है, कल हम कह चुके थे कि कोई वैसे नया प्रश्ण पूछ नहीं सकता, वही प्रश्ण पुना पूछे जाते हैं, और फिर स्रीमत भागवत उन सारे प्रश्णों का उत्तर है भगवत गीता उन सारे प्रश्णों का, उत्तर देती है, हम उत्तर और कई खोचते हैं, यह दुर्देव है, राजव वाच्व, राजा परिक्षित का है, जब उन्हें मैत्रे मुनी का और विदूर जी का नाम सुना, शुक्देगो सामी से, जड़ से पूछे, वो समागम कैसे हुआ, कहा हुआ, कदाबास सम्वाद, कुत्र और कदाब, कहां और कब, किस परिसिती में वे मिले, और जब वे मिले और चर्चा, जब वी होगी उन दो महानुभाव में आ, दिशिती वरियसी प्रशनह साधु बादो पब्रंहिता, विशेश, वो समागम होगा, उच्छे कोटी के, दो महात्मा, दो भगवत भक्त मिले, बोदयंतहा, परस्परम, कथयंतश्यमामनित्यम, तुष्यंतिचा, रमान्तिचा, जिसे भगवान कहे। मेरे भक्त जब इखटे आते हैं, क्या करते हैं? बोदयंतहा, परस्परम, एक दुसरों को, कथा सुनाते हैं, उस बोद कराते हैं, उस बोद का मैं ही विशे रहता हूँ, क्योंकि मत्चित्था, मदगत प्रानाहा, उनका चित्था, मत्चित्था, में उनका चित्था चिपका रहता है, लगा रहता है, और उनका सारा जीवन ही, प्रानी समर्पित होता है, मत्प्रानाहा, तो फिर वे जब बोद यंतहा परस्परम करेंगे, तो कथ यंत शमा मित्यम, तुष्यंती चा रमंती चा मरी कथा होगी, उसमें रम्मान होंगे, उसमें संतुष्ठ होंगे, यहीं है जीवन, महात्माओं का, दुरात्माओं का जीवन अलग है, वैसे वो जीवन नहीं, उमरन होता है, जीवन है तो महात्माओं का जीवन, प्राण अंती मुझे, प्राण अरपीत करते हैं, यह मुझे फिर प्राण प्राप्त भी करते हैं, प्राण अंती और चर्चा प्रार्म होती है, तो वा, इन्होंने तो कहा, कि माहित्रय और विदूर जी का समवाद मैं सुनाओंगा, वो तो थोड़ा आगे बढ़कर, वो समवाद आएगा, इसके पहले और एक समवाद, उद्धाव और विदूर जी का समवाद, जो थोड़े समय के लिए रहा, और फिर उद्धाव कहे थे कि आगे की बातें, विदूर जी सुनाएंगे, महित्रे सुनाएंगे, तो फलाने स्थान पर वेद्धाव को मिलेंगे तो, फिर पहले उद्धाव को मिलके, जिनों ने विदूर जी को भगवान, वेचे उनने और कई प्रशन विदूर जी ने और कई सारे प्रशन पूछे थे, प्रशने इक प्रकार के पूछे लेकर उतर थोड़ा कुछ भिन नहीं रहा, वेचे उनने तो आरी कृष्न कथा ही कह दी, पूछे वे प्रशन वही रह गया, लेकिन उसी से संतुष्ट हुए पिदूर जी उत्तर मिला उनको नहीं कहते हुए भी, कृष्न की बात ही उन्हों में कही और फिर कहा कि और और आगे की बाते सुनाएंगे, माहित्रे मुनी सुनाएंगे, तो पहले ये विदूर और वुद्धाव कैसे मिले, ये प्रशन वहाने, आजब परिक्षी तो नहीं पूछे थे, लेकिन ये भी आपका प्रशन हो सकता है, वे कैसे मिले, कहां मिले, क्यों मिले, तो फिर इसका इतिहास, महाभारत, शुक्देगु सामी सुनाते है, और जब शुक्देगु सामी सुनाए, और पंद्रह साल, और लेकिन शुक्देगु सामी जब शुनाते है ये तिहास ये घटना, प्रसंग, तो वे कुछ, उसे तीस साल बीते थे भगवान के प्रस्थान में, और उसके पहले की ये घटना है, तो उसकता पचास एक वर्ष, पूर्व, की घटना, शुक्देगु सामी सुनाते है, तो विदूर जी, जो हस्तिनापुर में, रहते थे, केवल रहते ही नहीं थे, ध्रतराष्ट, जो राजा थे, उनके बड़े मंत्री, पधान मंत्री भी कहते है, ऐसे बड़ी पद्वी थी, बसे दोनों भाई थे, थे, यह थे थे, पड़ु, लथुरास्ट्र और विदूर, माताए अलग यह थी, माताा थे, अगन कामना फ़ादर, श्रीलव्यासदेव, विदूर, पड़े सुन्दर थे, विदूर, विदू, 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 जानकार थे, विद्वान थे, इसलिए भी विदूर नाम से उनकी नीती, विदूर नीती नाम से प्रसिद्ध है, जग प्रसिद्ध है तो सला मंत्रियों के पास मंत्रियों के पास मंत्र होते है राजा कई अटक जाता है तो मंत्री के पास पहुंचता है कोई मंत्र है कोई मंत्र है तो जो मंत्र कहे विसी को मंत्री कहते है इसके पास मंत्र हो कोई उपाय हो यह थोड़े में जो कहे और बहुत सारा कहा भी थोड़ा कहके तो ऐसे यह मंत्री विदूर हस्तिनापुर में रहे रहे थे तो गटना यह है जो देगों सामी सुना रहे है वह समय जब उस सभा में द्रवपती का वस्त्रहरन का प्रयास हुआ वह बदमाश दुश्शाशन नाम भी क्या है दूर योधन दुश्शाशन दू मतलब दूख से भी इसका संबन्ध है ते होगा स्वास्त्रई हरंत्या कुछ कुम कुमानी द्यान जा रहा है उनका भरी सभा में भरी सभा और सभी के समक्ष द्रवपती का वस्त्रहरन और सभी को पुकार रही है असाय पेचारी आसू बहे रहे है और बहे आसू उसके वक्षस्थल पर जो कुम कुम या केशर है उसको धोते हुए गीर रहे है ऐसी स्थेदी लेकिन उस ध्रत्रडास्त्र ने भी उस क्रत्य को नहीं रोका इसके पहले कहा है प्रवेश लाक्षा भवने ददाह उन दुस्थ कवरवों ने जिनका लीडर वो दुर्योधन उसने शर्यंद रचा पांडवों को लाक्षा ग्रह में जलाने का प्रयास शुक्दे गोसा में के तो उनको उनने जला दिया सारा प्रयास तो हुआ अग्वान के दया से बचे सही लेकिन तारी योज़ना बनी थी और उनको जरूल पांड़ भी लगा उनको जलाने का या जनाने के प्रयास का अगे दू तक्रीडा उसी समय वैसे उसीत का ये परिनाम था पेचारे पांडव द्रुपदी को भी खो बैठे और अंत में उनको बारा साल का वनवास और एक साल का ज्याद वास ने का रो रहा है ये वायोलन भी रोने लगी वनवास समझ सकते हैं इमीडियेटली वनवास तो तद परशाद वे लवट आये अब तो लवट आया जाया हमारा राज राज पूरा राज नहीं तो हुआ हम पांच भाई हैं पांच भाईयों के लिए एक ए गाउ तो दो पांच गाउ सुई के नोक पर जितनी जमीन टिक सकती है उतनी भी नहीं मिलेगी तो एसारे अन्याए हो रहे थे मेरे चल बसने के बाद समहालो मेरे पुत्रों को तो इस प्रकार समहाल रहे थे चाचा दृतरास्ट और सब चचेरे भाई भी तो स्वयम भगवान गया है समझा बुझाने के लिए देवदूद बनके उसी का भी कुछ परी नाम नहीं निकला भगवान को गिरफतार करने का प्रयास भी हुआ उस वक्त भगवान अपने विराठ रूप दिखाया करो गिरफतार विराठ रूप को बहुत बढ़िया भोजन तो बनाया था इस भोजन से प्रसन्न हो के भगवान हमारे पक्ष में कुछ बात कहेंगे लेकिन छपन भोग या जो भी था भगवान को आ गई ये तो बदबू आ रही है इस भोजन कि उसका भाव जो था भाव भगवान तो भाव के भूके होते हैं तो ऐसे दुष्ट और उनका भोजन भगवान भोजन नहीं खाए इनके घर का मेवा नहीं खाए वहाँ जाके आगे पुष्ट में विदूर के घर का ये भी विदूर जी का परीचा है ये ऐसे विदूर ऐसे विदूर हस्तिनापूर में जब भगवान आते तो वही विदूर जी की कुटिया उनका सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग वाले थे विदूर जी तो विदूर कुटीर में प्रभू जाया करते थे एक दिन जब आये थे विजिट के लिए प्रभू आये तो कुछ भोजन खिलाना चाहिए तो दोनों भी बड़े संभ्रमित हुए क्या कैसे बिठाया जाये क्या खिलाया जाये कुछ नहीं जब मिला तो कहते हैं कोई तो कहते साग खिलाया तो कोई केला खिलाया कोई वीडियो होता उस समय का तो देख लेते हैं लोग तो कि नहीं होगा प्रणन कौंसा पदार्थ कि सुनने में कभी तो केले के छिलके खिलाये और जो केला खाते उसको तो बाजी में रख दिया उसको बढ़िया से काट के थाली पर प्रभू जी के समक्ष प्रस्तुत कि लोग चालिया और प्रभु जी जब खा रहे थे तो कहया और भोजन ऐसा भोजन तो कभी नहीं खाया था, खा है थे छिलके खा है गा घा भाव से प्रभावित है प्रभूपस उनको क्या खाने खाने से मतलब तो बाद दुर्योधन के उस भोजन को कि वो बेखे तक नहीं तिरची नजर से लेकिन यहां विदूर जी के घर में साख खाये या खेले का छिलका का स्वादन लिये ऐसे विदूर जी आगे और उनकी चर भगवान लौटे है कुछ उनका जो उदेश था वो तो सफल नहीं हुआ उल्टे अब भगवान कह कि आप तो युद्ध ही होगा आप कवरों की मुलाखात होगी वहा धर्मक्षेत्रे कुरूक्षेत्रे समवेता युष्वहा मामकहा पांडवास चाईव किम कुर्वत संज या उस युद्ध को डालने के उद्धे से मैं एक शांदी दूद बनके आया तो था लेकिन तुम नहीं मानते हो बातों से नहीं मानते हो तो लाथ के लिए तयार हो जाओ अईसे भूत हो तुम बातों से नहीं मानने वाले तो लाथ तो भगवान के लोटने के उपरां तिर महल में विचार विमर्ष हो रहा है अब क्या किया जाओ अब तो युद्ध की घोशना भगवान करके गए तो विदूर से पूछ रहे थे दृतरास्ट बैठे है दुर्योध हने शकुनी है कर्न है अन्य भाई बैठे है तो विदूर से पूछ रहे कि अब इस थित्य में क्या सही है क्या गलत है आप आप ही बता दो तो विदूर जी ने कहा जो भगवान कहने आये थे भगवान के प्रतिनिदी भग्त विदूर जो निती गिवे थे निती में निपून थे और निश्पक्ष थे निश्पाफ थे उनने तो सोचा और कहा भी खित तो ये राज पांडवों का है पांडवों को लोटाना चाहिए उनका हक है इस राज पार वे उत्तराधिकारी है और आप सुने ही हो अब भगवान भी युद्ध की घोशना करके गए तो शायद आप सोचते होंगे दुर्योधन ओ हम कव रहो तो सव है सव के संगे वो तब पांच ही पंडव है पांच ही है पांच कहा और हम सव है नहां हंडर्ड लेकि विदूर जी कहते है भगवान भी तो उनके पक्ष में है और भगवान के पक्ष में तो वहरे देवता भी तो उनके पक्ष में है इस पर विचार करो विजयस्तु पांड़ पुत्रा नाम इशाम पक्ष जनार्दन विजय तो पांड़ पुत्रों की होगी क्योंकि उनके पक्ष में जनार्दन स्री कृष्ण है अभी आउसर समय है तो पेशाम प्रमत्य निधनम पश्चन पीन पश्रति जो आशक्त है मोह माया से लिप्त है ग्रस्त है उनको सत्य बाते या हिद की कही भी बाते भी पश्चन पीन पश्चति दिखाने पर भी उनको दिखाई नहीं देता पश्चन पीन पश्चति तो इस प्रकार की मंत्र ना जब धरतरास्ट्र and company दुर्योधन and company ने जब सुनी है तो वे इतने आग बबुले हुए इतने क्रोधित हुए उन्होंने ऐसे कुछ वचन कहे ए तुम दासी के पुत्र तुम दासी के पुत्र तुम चाचा लगते थे अधर सन्मान करना चाहिए था लेकिन ये सदाचारी तो भतीजे थे नहीं हम तुम को पालते हैं और तुम ऐसा साहस दिखाते हो ऐसी मंत्रना करते हो पक्षपात करते हो उसे दुर्योधन ने कहा तुमारी जान तो नहीं लेंगे बस मेरे राज्य में के वल साहस लेने का अधिकार है तुमें और बाहर करो इनको अधिकार आगे शब्द वाक्या बीना कहें बाहर निकले अपना धनुश्वान मंत्री थे तो हतियार थे वही द्वार पर पटक दिये और आगे बढ़े और जाते जाते वैसे कहे यह नहीं समझना कि अब मैं वो पांडों के उनको जोईन करने जा रहा हूँ तो अभी दूर जो घर से प्रस्थान किये उन्होंने वानप्रस्थ वानप्रस्थ बने बन का प्रस्थान किया उन्होंने तीर्थ यात्रा प्रारम की सारे भारत वर्ष के तीर्थों में वे घुमे भारत वर्ष जहाँ गंगा बहती है जमुना बहती है जहाँ चार धाम है जहाँ साथ पवित्र नदिया भी है कि अनेक पग पग पर तीर्थ है राम लीला की इर्थ स्थालिया कृष्ण लीला की कृष्ण स्थालिया अब चेतने महापुव के लीला स्थालिया भी बन चुकी है सारे विश्ण मंदिरों में मंदिर के ओपर चक्र देखा आ मतलब विश्ण मंदिर है तो कूद पढ़ते दर्शन करते प्रणाम करते स्थुती करते भगवान को आराधना करते वहाँ के भक्तों के साथ भगवान की चर्शा करते वे कई तीर्थस्थानों में गए अब महा भारत की युद्ध के पहले पेग घर से महल से निकल चुके थे उनको पता नहीं है लेकिन महा भारत की युद्ध भी बीद गया जब भगवान सव साल के थे इस अंसार के भगवान एक सो पचीस साल रहे तो युद्ध के उपरांद और पचीस साल बीद गया और अब ऐसा भी समय आया था कि भगवान भी अब समसार में नहीं थे इनकी यात्रा चल ही रही है युद्ध कुछ पचास नहीं पचास पचीस मिनिमाम थोड़े अधिक पर्शनों तक यह यात्रा भ्रह्मन वासुदेवानुचरम यात्रा करते करते सवरास्ट्र गया करें सवरास्ट्र गया मच्षदेश कुरू जांगल उत्रप्रदेश में वहां से उनका व्रिंदावन में जमुना के तट के प्रदेश में अगमन हुआ और वहां उन्होंने दूर से एक महात्मा का दर्शन किया वे थे उद्धा ब्रहस्पती के शिश्य प्रशान तंबड़ी शान मुद्रा में बैठे थे वासुदेवानुचरम वासुदेव का जन्होंने अनुगमन किया वासुदेव के भी जो मंत्री रहे उद्धाव मित्र रहे उनके साथ उन्होंने अधिक तर समय बिताया इस भगवान ने जब स्वयम नहीं जा सके उन ब्रजबासियों को मिलने के लिए तो भगवान ने उद्धाव को भेजा यह मेरा संदेश लेके तुम ही जाओ उद्धाव और समझाओ बुझाओ ब्रजबासियों को और अंत में गोपियों को भी मिलो और कहो कि मैं लवटने ही वाला हूँ तो ऐसा विश्वास जिस भक्त में था ऐसे उद्धाव को ऐसे उद्धाव वहाँ दिखे विदूर जी को तो तेजी से आगे बढ़े हैं और उनके पास पहुंचते ही उन्होंने आलिंगन दिया गाड आलिंगन दिया एक दुसरों को और कोई समय के लिए का भाई ये ग्यान नहीं रहा अंतकरन में ही उस भाव की अवस्था में अलिंगन मुद्रा में वे रहे और अब जब वे बैठे तो बहुत समय के उपरांत उनको एक व्यक्ति अब तक ऐसे व्यक्ति नहीं मिले थे अपने ये भगवान के भक्त भगवान के अनुचर पर्शद या जो दोनों भी परिवार बगवान दौरी का में रहते थे वहा का सारे परिवार फिर हस्चिनापूर के निवासी ब्रंद्यावन वासी सब के सम्मन्द की कोई जानकारी देने वाला समाचार देने वाला अब तक उनको नहीं अब तक तो नहीं मिला था अब पहली बार इतने सालम के उपरांद जब मिल रहे हैं तो विदूर जी कई सारे प्रश्न पूछ रहे हैं ओ वे तो ठीक है ना वे कैसे है एक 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 का नाम लेके कुशल मंगल फूछ रहे हैं कैसे है तो उन्हें ने शुरवात की है कृष्ण बलराम से ही शुरवात की है वे कृष्ण बलराम वे कृष्ण तो जभी किसी का नाम लेते उनके समन्त में कोई उनका कोई वेशिष्ठ उनका कोई गुंग का भी विदूर जी वर्नन करते हैं तो वे जिनके नाभी से प्रम्हा उत्पन्न हुए वे स्री कृष्णा जो इस पृत्वी पर पधारे विनाशाय चादुस्कृताम और इस पृत्वी भार नाशो मुकंदह पृत्वी भार को घटाने के लिए जो प्रभु पधारे थे वे कैसे है ठीक तो है ना और वे पुझ्या वसुदेव सारे कुरुवम्शियों के परम मित्र वसुदेव वे कैसे है वो प्रद्यूम्य कैसा है वो रुक्मिनी का पुत्र पहले जन्म में वो कामदेव था रुक्मिनी का पुत्र प्रद्यूम्य के रूप में प्रगट हुआ जो वो कैस है और यादवों की अधिपती उग्रसेन कैसे है सामभा स्री कृष्ण का एक पुत्र पुत्र दस दस पुत्र एक एक पत्नी से दस दस पुत्र कितनी पत्निया 16,108 दस पुत्र और एक पुत्री तो विदूज भी एक एक का नाम लेके वो पुत्र कैसा है वो पुत्र कैसा है वो पुत्र कैसा है वो पुत्र कैसा है वो पुत्र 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 वो पुत् यह उनके मन में वैसे शंका है लेकिन सिधे नहीं पूछना चाहते उन्हीं को ही कहने दो देखते क्या कहते है उद्धाव और वे अक्रूर कैसे है अक्रूर जब वे जा रहे थे मथुरा से प्रंदावन कृष्ण को मथुरा लाने के लिए पुद्धाव कहते है रास्ते में उन्होंने भगवान के चरन कमल का चिन जब देखा तो रत से ऐसे धडाम करके गिर गए और उन्होंने भगवान के चरनों को चुआ और उनका शरी रोमान चित हुआ और अपने आखों से निकले हुए आसूं से उन्होंने वहां की भूमी को पंकील या गीला किया वे अक्रूर कैसे है वो सत्यभामा का पुत्र चारुदेशन कैसा है वो गांडी उधारी अर्जुन प्रसन्न है ना और वे मांडी के दो पुत्र नकूल और सहदेव जिनकी रक्षा युदिस्टिर महराज किया करते थे कैसी रक्षा किया करते थे ऐसे आखों की रक्षा पलक आखों की पलक आखों की रक्षा करती है तो वैसे ही वैसी रक्षा युदिस्टिर बहाराज इनकी करते थे वे यमजपुत्र नकूल और सहदेव तो कुशल है ना ऐसे कहते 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 वे ध्रतराष्ट को भी नहीं भूले क्या वे बेभी तक जीवित है उन्होंने में सा थोड़ा इधियास कहा और मैं कहते हैं दूजी कहते हैं मैं शोग करता है रहता हूं तो पूर ध्रतराष्ट्रा बेचारे मेरे भ्राता ध्रतराष्ट्रा उजे दया आती है जो पांडू से द्रोह और फिर पांडू नंदन उनके पुत्रों से द्रोह ध्रतराष्ट्रा उनके पुत्र भी करते रहें और अपने पुत्रों की ध्रतराष्ट्रा क्या करते रहें हां में हां मिलाते रहें विदूर जी कह रहे हैं उद्धाव से इतने आसकत थे मेरे भ्राथा, क्या है? उनको पता नहीं है कि नहीं इतने आसकत थे अपने पुत्रों में, पुत्रों की हर बात को मान लेते सही होऊ, गलत हो, हा में हा मिलाने वाले मेरे भ्राथा मैं तो उनका हिताचिन तक लेकिन क्या कहू ए उद्धा उन्होंने मुझे घर से महल से निकलवाया और तब से मैं यात्रा में हूँ तो कहो कहो और रंत में वारता सखे कीरताया तीर्थकीरते है ये सारे तो सभी का कुशल मंगल तो पूछा ही और फिर ये भी पूछा भगवान तीर्थकीरती भगवान का स्री हरी की पवित्रकीरती वो भी सुनाओ ऐसा निवेदन जब विदूर जी ने किया उद्धों के चर्णों में शुकवाच और शुदे गोसा में कहते हैं कुद्धव जी की मनस्तिती में भगवान ही भगवान का विचार वे भाव भाव में उतर आये हैं भाव में इनका स्थित वे उनका उत्तर देना है वहाँ विदूर जी बैठे इस बात का कुछ ख्रनों के लिए ग्यान भी नहीं रहा फिर थोड़ी देर में उन्होंने स्वयम को सम्हाला अधिश्वावावावावावावावावावावा और कुछ कहने का वे प्रयास करने लगे उतने में उद्धव के संबन में कहे यहां राजा परिक्षित को भी कह रहे हैं यह जो उद्धव है ना यह बच्पन से ही प्रभु के अनन्य भाग्त यह उद्धव जब पांस साल का ही था तो कृष्ण की मूर्थी जैसे बालक गुडिया के खेल खेलते तो कृष्ण की मूर्थी के साथ यह खेला करता था मूर्थी को खिलाता मूर्थी की आराधना अर्चना पुष्प चढ़ाना अभिशेक करना इसे में वो तल्लीन रहता हो उनकी माँ पुकारती है आओ आओ नास्ता करो तो प्रभु की सेवा में वो तल्लीन रहता उसको नास्ते की परवा नहीं ऐसा यह तो जब बालक था तो आगे जब बड़ा हुआ तो और भी बड़े या गाढ़े बन गए थे उद्धों के तो कहने लगे प्रयास कर रहे हैं कहने का गद गद हो उठा है किते कि यह यह कृष्णा तो उन्होंने पहला वो जिग्यासाभी की दिन का कुष्रमंगल कहो यह कैसे है वे कैसे है वो तो वेशे वही रह गया अभी बगवान का थोड़ा कीरती गान भी सुनाओ उसको आंत में कहा था मिदूर जी ने तो उसी टॉपिक उन्होंने खोला और कहने लगे यह जो कृष्णा है है तो अजन्मा लेकिन जन्म की जन्म लेने की लीला खेलते है और वैसे यह अभ़य है या औरों को अभ़यदान देते हैं लेकिन जैसे ही जन्म लिया तो कंस के भाय से मत्षुरा से रातो रात इनमें प्रस्थान किया और गोकूल चले गए और जब काल यवन पीछा कर रहा था तो उनों डरे हुए स्री कृष्णा दवड रहे थे काल यवन से कि यह मुझे समझ्मनी आता है यह है तो अभाय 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 चरना रविंदरे कोई अभाय प्राप्त करना चाहता है तो इनके चरनों का बंदना करो आश्राय लो ऐसा हम सुनते हैं लेकिन यह स्वयमी कभी-कभी भाईभीत होने का जब लीला करते हैं तो हमें मैं संभ्रमित हो जाता हूं रंचो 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 जरासन दर गया डर पो कई का मत्रा में युद्ध किये बिना द्वारका की ओर लोड दोड रहे थे क्रिश्न और बल राम मानों वे भाई भीत है लेकर ऐसी बात तो नहीं है तो एक-एक करके अलग-अलग लीलाओं का समस्मरन कर रहे हैं उद्धाओ और वो कहते हैं इन लीलाओं का समरन करके मेरा चित व्यथीत होता है जब कम्स का वद हुआ और इनों नहीं तो उग्रसेन को राजा बनाया मत्रा नरेश लेकिन और जनता की तरह ये स्वयम भी उग्रसेन के समक्ष आके पूचते महराज मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ ओ ये समझ में नहीं आता अब ऐसे स्री कृष्णा मज़े समझ में नहीं आते महा भारत में जब युद्ध हो रहा था दुनिया समझती होगी महात्मा गांधी ने भी समझा होगा कि कैसे तुम्हारे या हमारे ये भगवान जिनुने हिंसा करवाई युद्ध करोड युद्ध मारे गए महा भारत की युद्ध में लेकिन उद्ध हो कह रहे हैं युद्ध भगवान का दर्शन जब करते अर्जुन करत उन शत्रु सैन्य के सामने और सारा शत्रु सैन्य अर्जुन से भी अधिक भाग्यवान अर्जुन तो भगवान की पीठ कोई देखते रहे पीछे थे लेकिन भगवान का पूरा दर्शन तो सारा शत्रु का सैन्य करता करता जब करता रहा और इतने में अर्जुन का पवित्र बान जब धस जाता उनके सीने में या कई पर उसे के साथ वे सब मुक्त हो जाते है उस महा भारत की उध्ध में मारे सभी के सभी उध्ध मुक्त हो गए भगवान ने उनको मुक्त किया भगवान हिन्सक नहीं भगवान दयालू है भगवान जिसको मारते हैं वो भी मुक्त होता है जो भगवान के प्रेजंस में उपस्थिती में जो मरता है वो मुक्ती को प्राफ्ट करता है वो द्धव Gibralina स wash सक्षादकार और यह सक्षादकार भिष्म पेतामा भी कहे है भागवत में और वशिश्युपाल ओ, इतनी सारी गाली बकता रहा 1, 2, 10, 20 3 more to go 97 सव गाली दे सकता था सव अपराद सहने वाले थे भगवान इसको ऐसी छूट या डिसकाँट था एक, दो, तीन लेकिन जब सव अपराद करोगे तो यह बकता रहा यह वो कृष्णा इसा है मा खंचोर, यह चोर, वो चोर यह कितने हो गए है 95 99 100 उसे के साथ भगवान ने अपना सुदर्शन चक्र को आगे बढ़ाया असंख्य लोग थे उस सभा में लेकिन भगवान का सुदर्शन चक्र अंधा नहीं है वो सी दे गया यह दर गया वो दर गया आप तो जहां भी था इने के रास्ते में जितने भी लोग थे उनके गर्दन कटा आते हुए सुदर्शन आगे नहीं बढ़ा बस जिसके लिए छोड़ा था तो आदेश का अपालन करता है यह मुरली भी जब भगवान बजाते है तो जिनके लिए मुरली बजाई जाती है वही सुनेंगे केवाल गोपिया सुनेंगी घरवाले नहीं सुनेंगे और वो सिश्यपाल को भी मुक्त किये भगवान ऐसे ऐसे भगवान और फिर दयालू भगवान वैसे भगवान के कुछ विशेश गुणों का वर्णन जिन में हो रहा है उन लीलाओं का स्मरन उद्धाव का रहे है तो यह स्मरन करते करते अब उन्होंने उस लीला का स्मरन किया है और बस सीमाई हो गई आगई बकी आगई बकी बकी कौन है बक बकासूर की बहन बकी यमराज की बहन यमी यम यमी बक बकी ऐसे नाम आ जाते हैं तो बकासूर का इस वदबाद में होगा ये दो भाई थे और एक बहन थी बकासूर अगासूर ये दो भाई और बहन पूतना क्या परिवार है एक ही माला के मनी तो वो बकी आगी अहो बकी यम और कैसी आई कल कहा तो था सजधश के आई मानो लक्शिमी आई लेकिन अपने स्थान पर जिसको छपाया था उसने काल कूटम हलाहल जहर लगा के पधारी थी उसका उदेश था कंस की ओर से आई थी संकल्ब करके की पीछले दस दिनों में जितने भी बालक जन में है उनका खून पीओंगी मैं आँ बात बढ़िया आगे बढ़ो कंस के अदेश अनुसार पहुंची ये बकी क्रिष्ण को टार्गेट बनाया ऐसे बढ़ों और बालकों की रक्षा करना चाहते थे इसे लिए उसके दिमाग में ऐसी ऐसा विज़ाद डाला कि तुम क्रिष्ण से शुरुआत क्यों नहीं करते हैं क्रिष्ण से प्रारम करो तुमारा कारिया शुभारम या अशुभारम और बच्चों की रक्षा के लिए भगवान ने उसको अपनी और ही ले आए और फिर उस पुतना ने गोद में लिया कुछ लाड़ प्यार हो रहा है और धीरे धीरे उस कनहिया को जिन्होंने अपने आखे बंद की है इसका मुखड़ा नहीं देखना चाहते और भी कारण बताये आचारे उने क्या हूं आखे बंद की कृष्ण ने आखे बंद करने के पीछे क्या क्या कारण है इस पर भगवान विचार कर रहे है उसके एक लिस्ट आती है क्या क्या कारण भगवान ने सोचे या किसके कारण भगवान ने आखे बंद की तो हुआ अंत में जब दूद नहीं ये जहर पिलाने का जब प्रयास हुआ तो उसी के साथ वैसे बाहिय दृष्टी से भगवान ने उस पूतना का वद किया लेकिन और भी कुछ हुआ जो हमको पता नहीं है शास्तरों को पता है या भगवान को पता है और उसका वर्णन जो तत्व बित्ता है धर्मग्य है धर्म के मर्मग्य जो है या भागवत के मर्मग्य जो है में जानते हैं और फिर हमारे उद्धा भी जानते हैं तो उन्होंने कहा कि आईसी पूतना जो ऐसा गुद्धेश लेके इस छोटे निश्पाप बालक कृष्ण का वद करने के गुद्धेश से आई हुई और थी भी असाध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् लेकिन हुआ क्या लेभे गतिम धात्रिम उचिता ऐसे पूतना को भी भगवान धात्री मतलब माता की पदवी दिये माता के लिए जो उचीत पदवी होती है उसको गोलोग भेजे और वहाँ वो माता बनेगी माता जैसी सेवा करेगी ऐसी पदवी देने वाले स्री कृष्ण तो कहते है कि आ या तो दया की कोई सीमा ही नहीं रही और कौन दयालू हो सकता है अपने जो हितेशी है मित्र है उन पर तो दयालू करते ही है लेकिन शत्रू पर दया और ऐसा शत्रू जो जान लेने के लिए पधार चुका है उस पर दया तो ऐसे कृष्ण को छोड़ के मैं और किसकी शरन में जा सकता हूं मतलब और कोई नहीं है इतना दयालू इसलिए शरन लेनी है तो किसकी शरन लो कृष्ण का नहीं आला लखी निताइगोर प्रेम अनन्दे तो ये तो गुद्धव जी का और भी आगे प्रवचन है कुछ लिलाओं का उन्होंने स्मरन करके उसी को प्रस्तुत किया कहा विदूर जी से और भी लिलाओं का वे आगे स्मरन करेंगे और कहेंगे उनको उनका स्ट्रवन हम कल करेंगे और फिर उद्धव विदूर जी मैत्रे से जाके हरी द्वार में मिलेंगे और उनके बीज का समबाद दीग कल के सत्र का विशाय रहेगा इताइगोर प्रेमनंदे